तो हाई गाईज वेलकम बैक टो अनधर लीडियो तो गाईज आज है हमारे पास ब्रैंड न्यू ब्रुष्टो का इलेक्ट्रिक इरेजर तो इसका मैं first impression दूँगा और actually क्या हुआ कि जो unboxing वाली वीडियो थी उसमें थोड़ी सी गड़वड हो गई तो मैंने उसका preview starting में डाल दिया था तो यहाँ पे unbox तो नहीं कर रहा हूँ फर्स्ट इंप्रेशन मैं आपको बताने वाला हूँ और अपने thoughts में बताऊँगा अपने opinion कि क्या आपको यह इरेजर जो है वह पर्चस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो अब भी फिलहाल क्या है कि बहुत जादा हाइप बनी हुए है इस टूल की अब देखो किसी उसभी product का किसी भी चीज का हाइप बनने का 2 ृहды होता बेसिकली 2 ृआ होते हैं पहला होता है कि product बहुत है मतलब कम प्राइस में आपको भूसारी quality की तो यह बिल्ड क्वालिटी में मुझे मिली जूली है मतलब मेरा जो पीनियन है क्योंकि इसके अंदर मैं बता दूं आपको बैटरी अलग से आपको लगाना पड़ता है तो 20 रुपया आपको अलग से खर्च करने पड़ेंगे इसके साथ बैटरी नहीं आती है दो बैटरी आपको ट्रिपल ए साइज का लगेगा उसके बाद इसके साथ 10 लीड आती है 2.3 mm की और 12 लीड आती है 5 mm की और 2.3 mm की लीड आपने कहीं न कहीं देखी होगी अगर आपके पस यह वाला टूल है Mono Zero Eraser और मैं इसको इससे भी compare करके देखूंगा क्योंकि लीड आप देखो almost similar है यह वाली तो क्या Mono Zero Eraser को यह Eraser replace कर सकता है तो बहुत सारे सवाल है सारे question का answer मैं देने वाला हूं इस वीडियो में तो अब हम बात करते हैं कि basically Eraser इस तरीकी का जो Eraser होते हमें किसली चाहिए होता है तो सिधी सी बात है हमें highlight के लिए चाहिए होता है और जहां पर हम dark shade करते हैं वहां पर हम अगर highlight एड़ करना है white lines एड़ करनी है तो हम वहां पर इस तरीके के tool यूज करते हैं तो यहां पर देखो क्या होता है जैसे यहां पर आप देखो एक button है अब इसको हलका सप्रेस कर हो गए यह होन हो जाएगा इस तरीके से और sound आप सुन लो speed बहुत ही तगड़ी है तो इतना clear हो गया कि अगर मैं इन दोनों को side by side रखूं और मैं भी कोई भी area को dark कर दूं और वहां पर मैं apply करूं और इस तरीके comparison आपने obviously देखा होगा तो बहुत common से बात है कि यह बहुत ही अच्छा line create करेगा तो इस तरीके का आपने देखा होगा बट फिर भी मैं आपको करके दिखाता हूं यहाँ पर मेरे पास drawing seat है इनको मैं थोड़ा साइड कर देता हूं और यहां पर ना दो होल्डर में मिलता आपको pencil eraser का holder तो easy to use है मतलब कुछ खास मतलब उसके लिए tutorial नहीं चाहिए आपको कैसे यूज करना easy to use है तो फिलाल मैं इसको side रखता हूं और एक डार्क शेड में बनाता हूं इस तरीके से आपको इंटरनेट पर देखने को मिल जाएगा ओके तो हमें अब यहां पर मैंने बिल्कुल डार्क से सेड कर दिया इसको मैं थोड़ा सा ब्लेंड कर लेता हूं अब मैंने इसको ब्लेंड भी कर दिया अब यहां पर इस तरीके का comparison आपको देखने को मिल जाएगा कि यहां पर हम अपलाई करके देखेंगे तो यहां पर देखो common sense की बात है यार कोई वह चीज नहीं है common sense की बात है कि यहां पर मैं simply इसको अपलाई करूँगा और यह electric है यहां पर आपको बहुत ही fast movement है circular motion है मैं बिल्कुल प्रेशर की भी जरूवत नहीं मैं के वले से अपलाई करूँगा एक लाइन के जाएगा करके देखते हैं वसा जिसे मैंने एक बार किया बिल्कुल हलका सा लाइन बना उसके बाद दूसरे बार किया इतनी बार मैंने अपलाई किया तब जाके एक लाइन बनाए और वैसे बहुत ही बहुत ही बहुत ही लाइट सा लाइन बर रहा है जो वीजिबल भी नहीं है अब मैं इसको अपलाई करता हूँ ठीक है अब बहुत ही एज़ली यह लाइन क्रियेट हो गया यहां पर मतलब अब ऐसे देखा जाए तो हम इलगेगा कि यार बहुत ही ज्यादा इज़ी है इसको यूज करेंगे तो बहुत ही ज्यादा इजी हो जागा हाई-लाट क्रियेट करने में बट क्या इस तरीकी का कंडिन हम हमारे पास हमीशा होता है अब बहुत लोग यह भी बोलते हैं कि हम इससे मोनोजेरो एरेजर को रिप्लेस कर सकते हैं अब थोड़ा प्राक्टिकल बात करते हैं अब मेरे पास जैसे यह ड्रॉइंग है जो मैं अभी करेंटली बना रहा हूँ ठीक है अब यहां पर देखो मैंने पहली बताया था इस ड्रॉइंग में कि इसकी जो सेडिंग है बहुत ही लाइट है अब यहां पर सपोज एक कंडिशन में बता रहा हूँ आपको कि फोरेट पर मुझे मिट्टोन एड़ करना है मतलब थोड़ा बहुत मुझे हाईड़ाइट तीन है तो मैं हलकी सी इस तरीके से टैप करके हलकी से सेर्कुलर मोशन में मैं यहां पर मिट्टोन दे दूंगा अब देखो जब भी हम हाइलाइट एड़ करते हैं खासकर मिट्टोन पर या फिर आपको हलकी सी हाइलाइट चीए वहां पर मुझे हमें दो चीजों की सबसे ज़ यहां पर मैं मेरे हाथ में बहुत अच्छे तरीके से ग्रिप हो रहा है मैं इसको अच्छे तरीके से हैड होल्ड कर पा रहा हूं उसके बाद मैं अपने ही साब से प्रेसर को कंड्रोल कर पा रहा हूं जिस तरीके से मुझे सेट चाहिए अगर मुझे जादा चीए मैं जादा प्रेसर अपलाई करूँगा तो मुझे हलका सा हाइलाइट चीए मैं हलका से यूज़ करूँगा बट यहाँ पे वो केस नहीं है सबसे पहली बात इसके ग्रिप मुझे उतनी जादा कमफरड़ नहीं लेगी कि हो सकता है मैं पहली बšकर रहा हूँ in मैं यूज्टू नहीं हो इस तरीके का ठीका का तूर यूज़ करने का तो उसकी वज़्यसे भी हो सकता है मैंभी उसके बाद जैसे इसको होल्ड कर ता हूँ अब यहाँ पर जैसे में प्रेस करता हूँ ना मेरा हाथ थोड़ा पर अगर आप beginner हो तो आपके लिए बहुत जादा मुश्किल है मतलब लगभाग impossible है midtone आप नहीं दे पाऊगे ये उस case में आपके लिए काम करेगा जब इस तरीके का मैं यहाँ पर मालनों setting करूँगा ठीक है dark setting करूँगा complete dark है मुझे हलकी से lines create करनी है तो मैं यहाँ पर यूज करना हूँगा और वहाँ पर भी आप control नहीं कर पाऊगे यहाँ पर आप इसको अच्छे तरीके से pressure control नहीं कर पाऊगे क्योंकि थोड़ा सा भी pressure आप दोगे वो पूरा area white हो जाएगा ठीक है तो अब जैसे मैंने ये इतना प्रोटेट बनाया है तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर मुझे किसी भी जगह अभी तक किसी भी जगह पर इस तरीकी का टूल के मुझे जरुवत नहीं पड़ी थी इसकी जरुवत है क्योंकि मुझे थोड़ी बहुत highlight देना है मैं add कर लूँगा ठीक है तो अगर आप यह सोच रहो ना कि यह टूल पर्चेस करके इसको आप replace कर दोगे तो यह possible ही नहीं है क्योंकि यह बहुत ज़ादा useful tool है और इसका use मुझे limited लगा हर जगह इसको use नहीं कर पाऊँगे और देखो इस तरीके का case इससे भी आप वह कर सकते हो तो मेरा opinion यही है अगर आप beginner हो तो मुझे लगता है कि अगर आपके पास 400 रुपे हैं आपको 400 रुपे tools पर्चेस करने में खर्च करना है तो आप इसको छोड़के कोई और tool पर्चेस कर सकते हो जैसे हमारे लिए drawing sheet बहुत या फिर आप इसमें बहुत जादा involved हो आपके अंदर skills हैं आप handle कर सकते हो pressure और इस तरीकी का जो आप जैसे इसको use करते हो थोड़ा सा imbalance हो जाता कर आप इसको handle कर सकते हो आप इसको use कर सकते हो basically आप explore करना चाहते हो और आपके पास proper budget है अब इसको purchase कर सकते हो but अब अगर यह सोच रहे हो कि इसको replace कर देगो तो ऐसा बिल्कुल नहीं है limited use है और 400 रुपए के हिसाब से जादा बुरी deal नहीं है लेकिन problem यह है कि हमें इसकी जादा जरुवत मुझे लगी नहीं मैंने इतने ड्राइंग बनाई है अभी तक अभी तक मुझे बहुत ऐसे कम situation आये है जहां पर मुझे लगा हो कि इस तरीकी का वी टूल होता जहां पर मैं इसको use कर लेता हूँ तो एर एक चीज़ बहुत clear है कि अलग लग लोगों के अलग अपने अपने opinions होते हैं तो यार मैंने अपना opinion बता दिया आप comment में बताओ कि आपका opinion क्या है इस टूल को लेके क्या आप मेरे बातों से agree करते हो या फिर disagree करते हो क्योंकि हर किसी के opinion का मैं respect करता हूँ हर कोई अपने तरीके से सोचता है हर किसी के opinion अलग अलग होते हैं तो आज की वीडियो में ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए